तो गाइस स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल में एक नए ब्लाइंड व्लॉग के साथ। और आज का व्लॉग बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैंने मेरा पहला normal vlog भी Shoot kiya है अपने घर से लेकर अपने coaching इंस्टीट्यूट जाने और आने के टाइम में। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जाइए चेकआउट कीजिए और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि कैसा लगा आपको वो वीडियो। तो आज का ये ब्लाइंड व्लॉग शुरू करते हैं। सुबह जब मेरी नींद खुली तब बज गए थे पौने नौ बजे और मेरी coaching क्लासेस थे साढ़े नौ बजे से। यार जैसे तैसे करके मैंने सिर्फ चाय पिया और दो बिस्किट खाए थे और मैं घर से निकल गया। जब मैं coaching इंस्टीट्यूट पहुंचा तब बज गए थे नौ चालीस, पर फिर भी मैं लेट नहीं हुआ क्योंकि आज के जो पहले सर थे हिस्ट्री के सर, वो खुद ही लेट थे और उन्होंने जब तक क्लास शुरू कराया तब तक बज गए थे ग्यारह पचास। ग्यारह पचास से लेकर करीबन करीबन एक बजे तक क्लास हुआ हिस्ट्री का, वो भी ऑनलाइन। अब इंस्टीट्यूट में बैठ के हम लोग ऑनलाइन में क्लास कर रहे हैं और हमारा नेट भी उतना अच्छा नहीं चल रहा, तो एक मोबाइल से सारे स्टूडेंट क्लास कर रहे थे। तो मैम से हम लोगों ने पूछा कि वाईफाई के बारे में, तो मैम बोला कि स्टूडेंट के लिए कोई भी वाईफाई अवेलेबल नहीं है, सब स्टाफ्स के लिए। तो यार हिस्ट्री का क्लास जैसे तैसे ख़त्म हुआ और उसके बाद है फिजिक्स के टीचर। अब हिस्ट्री का क्लास यार इतना ही बोरिंग होता है कि उसमें वैसे ही नींद आ जाती है और ऊपर से था ऑनलाइन क्लास बहुत ही यार बोरिंग था, बहुत ही। ऊपर से माइक का प्रॉब्लम, क्योंकि किसी के पास यार ईयरफोन नहीं थे, तो यार माइक के जो प्रॉब्लम आते हैं ऑनलाइन क्लास में आप सभी को तो पता ही है। फिर आए फिजिक्स के टीचर, और यार फिजिक्स के टीचर इतना अच्छा पढ़ाते हैं कि यार जितना भी नींद आया था और जितना भी आलस आया था हिस्ट्री के क्लास में सारे दूर हो गए। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशंस वो आज कवर हुआ और यार बहुत ही अच्छे से समझ में आया फिजिक्स का क्लास। तो यार in between history and physics class बीस मिनट का गैप था और हमारे कुछ बैचमेट्स को बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही थी, एक्सेप्ट मी एंड ऋतिक भैया। हम दोनों को भूख नहीं लगती। एक्चुअली इन जो सिचुएशन है उनके हम लोगों को आदत है पहले से ही। तो उन्होंने क्या किया, वो नीचे गए और यार बहुत सारी खाने की चीज़ें लेकर आए और हम लोगों के साथ भी शेयर किया। बहुत ही अच्छे हैं मेरे बैचमेट्स एक्चुअली। हम शायद टोटल सेवनटीन हैं एक ग्रुप में और यार सबके सब बहुत ही फ्रेंडली है। जो नोट्स होते हैं अगर किसी दिन ना जाओ एबसेंट रहो तो नोट्स शेयर कर देते हैं ग्रुप में। यार आफ्टर ऑल एक अच्छा फ्रेंडली एनवायरनमेंट रहता है स्टडी के लिए, जो कि बहुत ही अच्छा होता है। तो यार ये तो रहेगी coaching इंस्टीट्यूट की बात, वो सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगी मेरे व्लॉग में। अब मेरे व्लॉग में ऋतिक भैया भी थे, तो ऋतिक भैया के बारे में मैं बता दूं, मेरे पापा जो हैं वो एल आई सी में काम करते हैं, मैंने आपको पहले व्लॉग में ही बता दिया था। तो ऋतिक भैया के जो पापा जी हैं वो भी एल आई सी में काम करते हैं और मेरे पापा जी और ऋतिक भैया के पापा जी में बहुत ही अच्छी दोस्ती है। तो क्या है कि ऋतिक भैया मेरे से एक साल के सीनियर थे। तो क्या होता था कि जब मैं क्लास सेवन में होता था, ऋतिक भैया क्लास एट में होते थे और ऋतिक भैया की सारी पुरानी बुक्स मैं ले लेता था पढ़ाई करने के लिए। यार ऋतिक भैया दिल के बहुत ही अच्छे हैं। अभी भी एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट रहता है। घर से निकलने के पहले, coaching इंस्टीट्यूट जाने से पहले ऋतिक भैया फ़ोन करते कि भाई तू निकला कि नहीं, मैं भी फ़ोन करता हूँ जी भैया मैं निकल गया हूँ, आपका इंतज़ार मैं ब्रिज में कर रहा हूँ, अब आ जाए जल्दी से। यार coaching इंस्टीट्यूट के बारे में एक और चीज़ याद आया, हमारा लास्ट क्लास हुआ था ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को और फिर बीच में छुट्टी थी और आज खुल रहा है इंस्टीट्यूट। तो क्या हुआ था, मेरे एक बैचमेट का पेन गुम गया था, तो मैंने उस पेन का फ़ोटो क्लिक करके ग्रुप में दे दिया। तो आज उस बैचमेट से मेरी मुलाकात हुई और उसको मैंने पेन हैंड ओवर कर दिया। तो यार मैं ये वीडियो बना रहा था, Shoot कर रहा था अभी, और मुझे याद आया कि मैथ का असाइनमेंट मैंने अभी भी कंप्लीट नहीं किया और कल रात 12 बजे से पहले उसको जमा भी करना है। और यार मुझे सारे आंसर्स मिल गए हैं, लेकिन लिखना अभी बाकी है। एक्चुअली मुझे आंसर्स एक मेरे फ्रेंड से मिले हैं जो मेरे साथ ही एमसीए कर रहे हैं, लेकिन वो मेरे स्कूल में पढ़ते थे, मेरे से एक साल के सीनियर थे और वो मैथ में बहुत ही अच्छे हैं। उन्होंने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए एक को छोड़ के, और यार उन्होंने सारे आंसर्स मुझे सेंड कर दिए। अब सिर्फ लिखना बाकी और सबमिट करना बाकी। होप सो मेरा ये वीडियो सर नहीं देख रहे होंगे, नहीं तो मुझे बहुत डांट पड़ेगी। और यार एक और चीज़, मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था आपको कि स्कॉलरशिप के जो कागज़ है उनको रिन्यू कराने के लिए या सॉरी वेरीफाई कराने के लिए कॉलेज जाना पड़ेगा। लेकिन आज जब मैंने सर को फ़ोन लगाया तो सर बोले कि कंडीशंस बहुत ही ख़राब है और यहाँ पे सेमी लॉकडाउन चालू हुआ है, तो अभी तो कॉलेज नहीं जा सकते। प्रैक्टिकल्स क्लासेस हमारे ऑफलाइन होने वाले थे, लेकिन वो भी अब ऑनलाइन होंगे। तो जब तक हालात नहीं सुधरते तब तक हम लोग कॉलेज नहीं जाएंगे। और मेरे कुछ डिटेल्स जो थे वो मैंने गलत एंटर कर दिए थे, तो सर ने वहाँ से अनलॉक करके भी दिया। मेरे यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आ गया है, तो अब मुझे वो सारे ऑप्शंस एडिट भी करने हैं। मेरा जो आज का व्लॉग है वो मैंने अभी तक अपलोड नहीं किया, वो अपलोड करना है। फिर ये ब्लाइंड व्लॉग को एडिट करके इसको भी अपलोड करना है। यार बहुत सारे काम है। तो यार इस वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट करना तो मत ही भूलिएगा। मिलते हैं गाइस मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.